साउमी फोर्टीन इल्ट्रा जो कली लॉंच हुआ फ्लेक्सिफ फोन है, फास्स रिफ्रेस्ट रेट 2K, एमोलेट डिस्प्लेट 50 मेगापिसल, फ्लेक्सिफ कोट कैमेरा सेट अप, फ्लेक्सिफ प्रोसेसर, यूज बैटरी एंड मनी मोर्ड दोस्तो, आज में साउमी फोर्टीन इल्ट्रा का अन्बोक्सिंग और फॉर्स्ट इंप्रेशन बताने वाला हूँ, जो कल ही लहुँच हुआ है, मेरा नाम विलन है, और आप देख रहे हैं टेकिश शीट, और जैसे कि आपको पता है, लेटेस्ट टेक्निव अपडेट सबस देख रहे हैं तो इसे लेटेस्ट इंपडेट सबसे पहले देखने के लिए, अगरा की हुँए देखने के लिए, सब्सक्राइब करके पहला आइकोन को दबाएकर वाल कर दियुँ हमारे टेक्निव को जोइन कर लिए, ताकि आपको लेडेस उस्टेक अपडेट की नोटि प्लास्टिक का कहीं भी यूज नहीं हुआ है, इस काड़ बॉक्स में क्लियर केस, जूजर मैनियूल और सिम टूल मिल जाएगा, और ये है 90 वोट का पावर एडप्टर, वो ये टाइप A के आउट्पूट के साथ आता है, दोस्तो आपके पास फोन में कितने वोट का होने वाली है, और मैंने अल्रेड़ी साउमी 14 और 14 प्रो का डीटेली वीडियो अपलोड कर दिया है, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी, जरूर से देख ले, अब फोन के प्लास्टिक को रिमूव कर लेते हैं, और बात करते हैं फोन के में different देखने को मिलती है, screen की all four sides micro digital मिलसी मिलती थी, लेकिन यहां पर इमाइक्रो काउड मिलती है, scrim के ओपर तो default screen сохран मिल जाएगा, selfie के लिए punch hole center में मिलता है, phone का बेक देखे तो dragon crystal blue color में मिलता है, जो साव में की SU7 kaar जैसा देखने को मिलता है, phone के बेक में सीरा में जेसी फिल मिल जाती है, लेकिन एक्चुल में ये ग्लास बेक है, इसके अलावा एक लेधर वेरियाट भी मिलेगा, बेक ग्लोसी मिल जाता है, ग्लास बेक में इस बार डिफरेंट सेप मिल जाते है, फॉस्ट अफोल फ्रेम और बेक के कनेक्शन यहाँ पे देख सकत है, ग्लास स्ल density ही कोड मिल जाता है, केमरा मोडियूल भी देख सकते हैं, इंपट फोल्ट के बेक में kry एक में ल grandpa के लीम जाते है, जाने कंप्लेक सेंफ मिल जाता है, बडा तो ही ये, साथ में बंपी भी है, और middle में lens का aperture भी mention किया है side से देखे तो camera module में decorative ring मिल जाती है bottom में silver मिलती है, उसके उपर gold मिल जाती है और उसके उपर black color में texture देखने को मिलते है उस side से देखे तो camera module भी काफी बड़ा लगता है phone में frame देखे तो यहाँ पे भी uniqueness देखने को मिल जाती है flat और count का combination मिल जाता है side से देखे तो flat भी मिल जाती है और count भी मिल जाती है, यानि hold करने में feel काफी अच्छी मिल जाएगी और top side देखे तो सिर्फ flat ही मिलेगी placement देखे तो right में volume rocker and power button मिल जाता है bottom में speaker grill, type C port, primary microphone और sim tray मिल जाती है और इस tray में dual sim slot मिल जाएगा और waterproofing के लिए rubber ring भी मिलती है हाँ ये phone waterproof है, IP rating भी मिल जाती है phone का weight करीब 231 grams का है, जो काफी ज्यादा है यानि previous generation जीतना ही है, आपको Xiaomi 14 Ultra की design कैसी लगी मुझे comment section में जरू बताए और दोस्तो, Xiaomi 14 Ultra और Xiaomi 13 Ultra का design में comparison भी देख सकते हैं Xiaomi 14 Ultra के screen देखे है, तो screen में bezels almost uniform मिल जाती है यानि पतली मिलती है, screen to body ratio काफी ज्यादा मिलेगा display 6.73, each की LTPO AMOLED मिलेगी, infrared rate 120Hz की मिलेगी, resolution 2K का मिल जाता है और screen में 68 billions colors मिलेंगे आप यहाँ पे S24 Ultra के साथ भी comparison देख सकते हैं इस वीडियो में सिर्फ unboxing और first impression ही बताने वाला था डीटेल लिवी वीडियो जहाँ पे camera test, performance test, battery test और gaming test डीटेल में बताने वाला हूँ, so stay connected without a channel तो दोस्तो, आपको Xiaomi 14 Ultra कैसा लगा? मुझे comment section में जरूँ बता है और दोस्तो, latest phone के leaks launch dead tech news सबसे पहले देखने के लिए मेरे X.com formally Twitter handle को follow करना ना भूले और latest phone और gadgets के 1 minute unboxing देखने के लिए मेरे Instagram handle को follow करना ना भूले तो दोस्तो, हम मिलते अगले latest check update के साथ तब तक के लिए thanks for watching, have a great day and keep smiling और दोस्तो, हम दोडिए लोड्स चाहरस आए, हाँ देखने के लिए दोड़ में आए, हाँ प्योड़, हाँ चाहर्वल, हाँ आए, हाँ